मैंने कितने पेसे कमाई याँ पर हेलो गाइस आज की वीडियो में हम आप लोगों को सिखाने वाले हैं कैसिंग पट्टी किस तरह से फिटिंग होती है कैसे इसकी वाइरिंग वगरा होती है तो साइज करने के बाद आपको एक नील ले लेनी है नील के अंदर पानी डाल करके धागे को अच्छी तरह से भिगो देना है धागे को भिगोने के बाद आप लोगों को उपर चेड़ के इसका साइज वाइस लेकर के अच्छे से आपको कितनी केसिंग पट्टी नीचे रखनी है उस हिसाब से आप लोग क्या करेंगे कि इस धागे को आगे पीचे सेट करके इसे जाड़ लेना है अब कि सारी चीजे समझ में आजाए किस तरह से केसिंग फट्टी सेट हो रही है पार्ट नमबर 1, 2, 3, कुछ नहीं बनाया जा रहा, इस एक वीडियो के अंदर सारी चीज़े आप लोगों को बताई जा रही है, इसके अंदर वाइरिंग भी बताएंगे, बोर्ड भी बताएंगे, होल्डर वगयरा कैसे सेट करते हैं, यह सब बताने वाले हैं, कैसिंग पेज भी लगा सकते हैं, और चार पेज भी लगा सकते हैं, अगर दिवार अच्छी नहीं है, तो छे लगाईए, और दिवार ठीक खाक है, तो अब चार भी लगा सकते हैं, कैसिंग वगयरा को पकड़ के कैसिंग के साथ में ही, दिवार के अंदर होल को पार कर लेना है, क् केसिंग को बार बार में होल निकालने की ज़रुत नहीं पड़े गी केसिंग में एक बार होल हो जाएगा और पूरा अपना काम एक साथ हो जाएगा तो थोड़ी सी हलका सा बोल्ट को ठोकिये गा फिर अच्छे से कस डेजिये गा गिट्टी भी काफी मजबूत वाली ही होनी ये वीडियो को एन तक ज़रूर देखियागा लाइक करते जाएं और इसे अच्छे तरीके से फिट करना बहुत ज़रूरी है, हैमर मशीन की ज़रूरत आपको पढ़ सकती है, यहां केसिंग पट्टी के अंदर, क्यूंकि यहां पर हैमर मशीन तो बहुत ज़रूरी है, वेसे हर जगा पर पड़ती है, तो आप लोग अच्छे और आसानी से काम कर सकते हैं, तो इस तरह से मैंने चार पेच लगाएं हैं, जिसे आप देख सकते हैं, तो मैं छे नहीं लगा रहा हूं, चार लगा रहा हूं, छे भी लगा सकते हैं, वोशर के साथ में पेच लगाना है, क आदा केसिंग और यानि के डाई केसिंग यहां पर हो जाएगी और डाई केसिंग इद दिवार पर हो रही है तो हमने केसिंग तो कर लिया है पूरा फाइनल दुकान के अंदर पूरी फाइनल कर लिये अब यहां पर हमारे काम की जो पहचान है यहीं से होगी अगर ये सई तरीके से मिल गया तो हमारा काम सक्सेस्फूल हुआ अरे वह यहां पर एकदम अच्छे से मिल गया है इसका मतलब हमारा काम बिलकुल लेवल में हो रहा है पूरे स्क्वेर के अंदर छोटा सा टुकडा आया था वहां पर भी लेवल में काम हो गया है तो यहां पर धाई केसिंग है और इस दिवार पर भी धाई केसिंग है यानि कि बहुत सारी दस केसिंग है तो यहां पर यह हो गई केसिंग है और यहां पर हमने फैन के और बोर्ड कहां पर उताने हैं उस हिसाब से हमने नीचे उता लिया है क्योंकि ये चीज़े आप लोग सब जानते ही हैं बताने की कोई जरूत नहीं है आप लोगों को मेन इंपोर्टेंट शीद होती है वो वाइरिंग ही होती है और कहां पर बोर्ड लगाना है उस हिसाब से हमने पूरे दुकान के अंदर स्कुएर में कैसिंग लगा देनी है ता सी भी बोक्स भी लगाएंगे यहां पर यह चार-चार के लकडी की बोड है और एक होल्डर है सब सामान है आपको दिखाने वाले हैं और वाइरिंग है यहां पर 1 mm की यूज नहीं ले रहे हैं क्योंकि यहां पर 1 mm ठीक है पूरा कोई-कोई जगह पर लोड वगेरा की वज यह पलस्तर नहीं हुआ है शर्टर वगेरा लगेंगे तब पलस्तर होगा बोड को सेट करने का जो तरीका होता है वह इस तरह से भी कर सकते हैं और आपकी इच्छा है तो जैसे भी आपकी इच्छा हो कसना चाहिए और अच्छे से फिट होना चाहिए मैं तो यह जानता हू आप चार भी लगा सकते हैं छे भी लगा सकते हैं से कोई नहीं है यहाँ पर गिट्टियां जो हो सबसे इंपोर्टेंट चीज होती है गिट्टी बहुत ही मजबूत और बहुत ही अच्छी वाली होनी चाहिए और गिट्टी जब लगा रहे हो और पेच कसर रहे हो उस समय हो जाएगी बाद में बोर्ड वगारा खोलोगे तो खतम नियू गिट्टी लाने बड़े नियू मशीन दोबारा से मशीन चलानी होगी मजबूत ही आप खुद देख सकते हैं आपके आखों के सामने हैं यहाँ पर हमने जो फिटिंग की है वो कम्प्रिटली स्क्वेर के अ उतार सकें बात यही कि हम आप लोगों को प्राइज वगेरा भी बताने वाले हैं हम कितने पैसे ले रहे हैं तो चलिए वाइरिंग की बारी आ गई है तो वाइरिंग को किस तरह से समझना है वो हम आपको समझाते हैं किस तरह से लगाना भी है यह भी हम आपको समझाते हैं तो अच्छे से आप लोगों को सेट कर देना है और आपको बताते हैं किस तरह से वाइरिंग होगी तो ये जो पीला वाइर है ये मैं बना रहा हूँ न्यूटल आपको फैसला लेना होगा कि कौन सा आप न्यूटल बनाना चाहोगे उस हिसाब से ही आपको काम करना है तो मैं यहां पर यह पीला वाला जो देख रहे हो आप इसको मैं बनाऊंगा न्यूटल इसको न्यूटल बनाऊंगा जो की सिस्टम न्यूटल इसका नाम होता है आगे आगे बताते हैं और यह जो जाएगा स्विच बोर्ड के अंदर यहां पर एक और कट लगा करें मैंने कहलाता है फेजनिक पॉइंट है यहां पर आपके सामने तीन तार मुझूद है किस किस चीजों के तीन तार मुझूद है एक तो पॉइंट है फैन का और एक होल्डर का सीधा यहां पर आएगा और आप देख सकते हैं दो पॉइंट नीले वाले हैं और एक न्यूटल है दो सीधा नीचे आएगा phase और neutral यहाँ पर एक point यह रहा एक point यह रहा और यह की इसका neutral यह रहा यह हम डाल रहे है neutral और phase जो की service phase और neutral है main supply है यहाँ पर हम joint नहीं करने वाले हैं यहाँ सीधा नीचे उतार देंगे इसे और ठोक देंगे casing पट्टी को ठोकने के बाद आप लोगों को समझाएंगे आगे आगे क्या होता है तो आप पहले वारिंग को देख लीजिए यहाँ पर यह दो neutral और phase है और यह एक system neutral है जो की neutral में joint होने वाला है वो हम बाद में बताएंगे board के अंदर कसेंगे तब तो यहाँ पर दो point हो गए और दो neutral phase हो गए और यहाँ पर में outdoor के लिए यानि के दुकान के बाहर एक holder लगाना है तो दो holder लगाना है तो उसके लिए भी हम यहाँ पर एक joint कर रहे हैं मतलब sorry यहाँ पर एक wire लगा रहे हैं इन दोनों को एक साथ खेचना है आगे और नीचे उतार लेना है यहाँ पर एक wire को नीचे उतारना है एक wire को cut कर लेना है यानि के पीले wire को cut कर देना है और नीले wire को नीचे उतार देना है ठीके यहाँ neutral होगा जो की पीला वाला wire जो आप देख रहे हो एक phase एक neutral और एक inviter ये हो गया काम अब दूसरे holder के जो wiring है वो भी हम यहां पर लेके आ रहे हैं इसको भी हम पीले वाले को यहीं पे काड़ देंगे और नीला वाला सीधा board के अंदर आ जाएगा connection कैसे होंगे आप वीडियो को देखना ही होगा end तक एक इसका neutral हुआ यहां तक छोड़ा उसका neutral हुआ यहां तक ही छोड़ दिया ठीक है अब हम कैसिंग पट्टी को अच्छे से fit कर देंगे मेरे हाथ में तीन तार और बाकी हैं वो किस चीज के हैं वो हम आके बताएंगे आप लोगों यह जो तीन तार है वो आगे जाएंगे main board के अंदर मतलब जहां प वेज एक neutral एक inverter यह तीनों wire सीध है इस board में तो नहीं जाएंगे इसके अगले board में यहां तक जाएंगे जहां पर MC भी लगेगी वहां यहां पर एक fan भी लगेगा यानि कि एक दुकान में दो फैन लग रहे हैं हमने जो installation कर लिए है इस wiring की तो बाइपास कर दिया है हमने उ आएंगे जिस जगा MC भी लगने वाली है तो यहां पर हम सीधा neutral phase उट बोर्ड का भी लेके आ जाना है और यहां पर हमने इसको भी अब fan का connection करें एक phase आपको सीधा board में लेके आ जाना है जिससे की switching हो तो मैंने नीला वाला नीचे लेके आ गया बोर्ड के अंदर पीला वा neutral हो गया और एक man neutral हो गया और एक phase हो गया जो कि holder के लिए switching होगा यहां पर नीचे तक हमने लगा दिये यहां दो जो point दिख रहे हैं यह सीधा उस बीच में आपर holder लगेगा उसके लिए यह दो point और दो point देख रहे हो यह main meter के wire हैं जो कि meter से इसके अंदर MC भी लगेगी यह तक connection होगा तो meter का wire में पहले बाहर खिचवा लेता हूं ताकि उल्जन ना लगे तो बड़े काम पहले कर लेना चोटे काम बाद में ही करना चाहिए wiring आप किसी भी सूरत में चला काम करवा सकते हैं wiring कैसे भी कर सकते हैं आपकी इच्छा है लेकिन अच्छे ही होनी चाहिए और ऐसा नहीं है शुरुआत यहां से करें यहां से करें शुरुआत आपकी मर्जियों जहां से ही करें जरूरी नहीं है यहां से करेंगे तो wiring कम लगेगी वहां से करेंगे लगनी है उतनी तो wiring लगेगी ही ज्यादा wiring नहीं लगेगी यहां पर हमने man board का wire निकाल दिया है य यावर बॉड़ लगेगा ये एक बोड़ लगा आट आट मोडल के तीन वड़े औरड़ चार मोडल की एक बोड़ है ये स्विचिंग है और स्विचिंग के अंदर सारी चीज़े होंगी यह ओलडर की कस के दिखाएंगे कैसे कसते हैं इस लगड़ी के ऊपर इस तरह से कसेंगे और आपको बताय में देंगे कैसे कसना है यह हमारे बाइस साब यहां पर होल निकाल रहे हैं लाइट चली गई ती इसलिए मशीन से नहीं कर रहे हैं mcb box यहां double pole वाली होगी और बाहर में जो out में हैं वो दो light लगाएंगे यहां पर मीटर के main wire आए यहां से output होकर सीधा इसमें भी आया और सीधा इस line में आगया यहां से joint होकर के सीधा bypass मैंने इस board में किया जैसे आपने मैं वीडियो में देखा है आगे तो किस तरह से होल्डर वगेरा लगाते हैं तो पहले होल्डर इस लगड़ी को लगा अगर के एक बार साइज नाप ले वहाँ पर एक होल निकाल दें अच्छा सा, अच्छा सा होल निकाल के गिट्टी अच्छी वाली फसाने के बाद और यहांपर ढ़ाई का बोल टो यानी ढ़ाई का स्कुरू, ढ़ाई इंच कहा जाता है, ढ़ाई इंच का इसकुरू इसके अंदर अच्छे से फिट करना है कसना है, थोड़ा ठोक लेना है, अगर ना बेटे तो टोकने के बाद आपको अच्छे से टाइट कस लेना है जिससे यह लकड़ी हलेना यह हम नीचे केसिंग के क्यों लगा रहे हैं क्योंकि गराहक की इच्छा थी कि आप नीचे लगाई है क्योंकि कल को हम यह ओल्डर हटा सकते हैं हटाने से क्या है कि बाद में पता नहीं इनका क्या दिमाग चल रहा था तो इसलिए हमने यहां होल्डर को नीचे लगा दिया अपर दो system neutral और main neutral यहां पर joint हो गया और हम होल्डर लगा रहे हैं होल्डर को आप किसी भी तरह से निशान लगा सकते हैं पेज कर और अच्छे से क खराब हो जाती है इसलिए वो कह रहे थे कि आप नीचे लगा जिए कल को हम ओल्डर हटाएं या कुछ भी लकड़ी वगरा हटाएं तो हमें परेशानी ना हो इसलिए हमने नीचे लगाया है तो यहां पर समझ लीजिए आप वाइरिंग को दो पीले वायर हैं और एक नीला व साथ देख रहे हो एक तो आपके सामने मेने शिस्टम लगा था और एक में लगाया था यह जो फेज है इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ स्विचिंग ही है मतलब सोकेट के लिए ही है एक पौइंट दो पौइंट तीन पौइंट चार पाँच पौइंट यहां पर पांच न्यूटल के आप एक टेप लगा लेना है ताकि आपको समझ में आए तो इन पॉइंट का इन पांचों पॉइंटों के जो भी एक न्यूटल है यहाँ पर आप न्यूटल और फेस देख रहे हो दो तो सिस्टम न्यूटल है यह जा रहा है सीधा सीधा इस बोर्ड गे अंदर mcb वाले में ठीक है और उड़ो और बचे हैं यह दोनों कहा जा रहे हैं सीधा बाइपास हो रहे हैं सामले वाले बोर्ड में जो के हमने आपर कहीं पर भी जोइंट नहीं किया अगर आपको जोइंट नहीं करना है वाइरिंग तो इस तरह से फिटिंग करें जो में कर रहा हूँ यहाँ पर न्यूटल को एक जगा कर देना है और सिस्टम के न्यूटल को इसे सिस्टम न्यूटल कहा जाता है इसे भी एक जगा कर देना है जिसे की लाइटिंग वगेरा ओन हो इसे आप एक सोकेट के अंदर फसा दे अगर नहीं फसे तो एक तार को जोइंट करके जो कि मीटर से आ रहा है, MCB बोक्स से आ रहा है, इसे कहते हैं मेन फेज, यह भी हमने जोड दिया है, यहां पर आपको समझ में आ गया है, कहीं पे भी जोएंट नहीं किया है, पूरी फिटिंग के अंदर आप देख सकते हैं, किस तरह से फिटिंग करना है, यह इनवेटर का वायर है, इसे कहीं पे भी सेट नहीं करना है, इसे बाद में जब इनवेटर लगाया जाएगा, MCB के अंदर सबसे पहले जो वायर आएगा, वो आएगा मेन मीटर के वायर, जो मीटर से आ रहे हैं, वो वायर पहले आपको लगाना है, फिर इसके बाद सिस्टम वायर लगा देंगे जो सीधा बोड के अंदर आएगा यहां पर भी सवाइरिंग को अगर आप समझ लें तो यहां देख सकते हैं आप एक पॉइंट, दो पॉइंट, तीन पॉइंट, छार पॉइंट हमने आप दिये हैं और दो फेज है जिसमें एक सिस्टम फेज है, एक मैन फेज है सिस बोर्ड से वाइपास उस बोर्ड में हो रहा है यहां पर सिस्टम फैज लगा दिया गया है mcb हम यह लगा रहे हैं 32 एमपीयर की आप अपनी कंडिशन के हिसाब से लगा सकते हैं कितना लोड क्या है उस हिसाब से 32 की या 22 की जो भी यह 20 की 15 की 16 की आप अपने कंडिशन के हिसाब से ही लगा सकते हैं इसे फिट करना भी बहुत आसान है आप अच्छे से फिट भी कर सकते हैं जरूरी नहीं है मैं कर रहा हूँ जयसे ही आप फिट करें और मैं यह नहीं कह रहा हम कि happy box है तो यहाँ पर ही आप लगाएं कहीं पे भी लगा सकते हैं आपकी चाहे जहाँ लगा सकते हैं बोर्ड आपकी मर्जी जहां लगा सकते हैं लेकिन याद रखे किस तरह से fitting करनी है वो आपको मैंने बता दिया है अब आपको बतानी है फिटिंग पूरी हुई हुई और इसकी प्राइस के बारे में और क्या क्या है तो गाइस मैंने टोटल यहाँ पर जो कमाई की है वो 2500 रुपे के आसपास मैंने यहाँ पर कमाई की है तो यहां पर Shatter दो हैं लेकिन दुकान एक है पूरे कमरे जिती तो मैं यहां पर जितने सामान लगे हैं उन पूरे सामान की लिष्ट में आपर आपको दिखाता हूं स्क्रीन पर तो आप देख सकते हैं यहां प्लास्टिक के बोर्ड की कीमत है सोकेट की कीमत स्विच की कीमत और MCB की प्राइज mcb box की price और casing पटी की जो price है ये है तो आपको ये लग रहा होगा कि सर्य आप कम बता रहे हो तो आपके market में ज्यादा भी हो सकता है कम भी हो सकता है quality के हिसाफ से फर्क पड़ता है जैसे cable 1000 रुपे के 1050 की भी मिल जाएगी या 950 रुपे की भी मिल जाएगी तो total cost 4500 रुपे